साल 2004 में एनडीए सरकार का अंतरिम Budget जसवंत सिंह ने पेश किया था और आज Modi सरकार का अंतरिम Budget Piyush Goyal पेश करने जा रहे हैं। 2019 के सरकार के इस अंतरिम Budget से जनता को कितनी राहत मिलेगी और Modi सरकार जनता की उम्मीदों पर खरे उतर पाएंगे या नहीं, इस पर बातचीत करने के लिए आज हमारे साथ मौजूद हैं दुनिया के सुप्रसिद्ध सुदर्शन चक्र ज्योतिषाचार्य श्री Sant Betra Ashoka जी, जिनकी खासकर राजनीतिक मुद्दों पर की गई भविष्यवाणी हमेशा सटीक बैठती है। संत बेत्रा जी, एक बार दोबारा आपका स्वागत है हमारे साथ NMF News में। सर, क्या लगता है आपको इस बार की जो आज कौन-कौन सी बड़ी-बड़ी घोषणाएं हो सकती है Budget में?
देखिए, सबसे पहली बात ये बताऊं कि 2014 में जो हमने प्रधानमंत्री चुने हैं वो निम्न वर्ग से आते हैं और बिल्कुल लोअर उससे आते हैं, तो वो अभी तक जो भी चीज़ें कर रहे हैं वो निम्न वर्ग को और उपेक्षित वर्ग को दिमाग के रख, दिमाग में रखकर कर रहे हैं। तो ये Budget जो अंतरिम Budget है ये किसान के बेनिफिट के लिए, गरीब के बेनिफिट के लिए और उपेक्षित वर्ग के बेनिफिट के लिए होगा। हर बार आप जब भी देखते हैं, जब भी Budget आता है तो मिडिल क्लास जो है, सैलरीड क्लास जो है, उसको उसमें कहीं पे भी सेटिस्फेक्शन नहीं मिलता, क्योंकि उनकी जो इनकम ग्रुप का जो ब्रैकेट है वो हमेशा नॉमिनल सा फ्रैक्शनल बढ़ाते हैं, जिससे उसको महंगाई दर के रेशो में वहाँ जो है उसको उसका फ़ायदा नहीं मिलता। तो इस बार हम सरकार से ये उम्मीद करते हैं, जो हमें नज़र आ रहा है कि टैक्स ब्रैकेट जो है 4 लाख प्लस चली जाएगी मिनिमम जो है, तो lower point of tax bracket will be 4.5 lakh और 4 लाख प्लस होगा, जिससे आपका मिडिल क्लास को उसको जो है उसमें थोड़ा सा फ़ायदा होगा। बाकी ये जो Budget है, जो इंटरिम Budget है, ये देश की 80% जो जनता है, जो गरीब उसमें आती है, किसान में आती है, लोअर क्लास है, उपेक्षित वर्ग है, उसके बेनिफिट के लिए, उसको मद्देनज़र रख के ये Budget आपके सामने आएगा।
सर, जैसे कि आज हम खबरें भी देख रहे हैं तो बीच में प्रियंका चतुर्वेदी ने ये कहा कि सरकार जो है वो सूट बूट की सरकार है, हमेशा Modi सरकार रही है, तो हमेशा जो बिजनेसमैन है उनको ज़्यादा उन्होंने Budget में कह सकते हैं कि मदद की है। तो ऐसे में आपको क्या लगता है जो ये Budget होगा आज का वो किस पे ज़्यादा आधारित होगा, मिडिल क्लास फैमिली पे या हाई प्रोफाइल क्लास फैमिली पे?
देखिए देखिए, आपने सूट बूट वाली बात कह दी है तो सूट बूट को अब इतनी संकीर्ण मानसिकता से अगर हमारे देश के नेता ऐसे वक्तव्य देंगे तो ये बड़ी शर्म की बात है। देखिए, आप जिस पोस्ट पे होते हैं, जिस पद को आप ग्रहण करते हैं, उसके डेकोरम को आपको मेंटेन करना पड़ता है। अगर आपके Modi जी फटे हुए कपड़े या बिल्कुल ही खादी पहन के कहीं विदेश में जाते हैं तो क्या वो अच्छा लगेगा? तो वो उस डेकोरम को मेंटेन करते हुए एक भारत गणराज्य, भारत देश का एक प्रधानमंत्री अगर किसी देश में जाता है तो उसका पहनावा, उसका बोलचाल, उसका हर चीज़ में जो है एक बहुत बड़े देश का जो है वो नज़र आना चाहिए और उसमें हमारी इज्जत है। आप भी अगर कहीं किसी फंक्शन में जाते हैं, भले ही आपके पास सामर्थ्य ना हो, तो आप अच्छा कपड़ा पहन के जाते हैं। ये कांग्रेस या आपका जो विपक्ष जो है सूट बूट की सरकार चिल्ला के चिल्ला रहा है, तो ये कहीं से भी तर्कसंगत नहीं है, अच्छा नहीं लगता, बहुत संकीर्ण मानसिकता है। रही बात आपकी किस वर्ग को सबसे ज़्यादा फायदा पहुंचेगा, तो वो middle class, lower middle class और बिल्कुल उपेक्षित वर्ग जो है, जैसे किसान वर्ग है, इन सब के लिए जो है ऐसी स्कीम्स इस <clears throat> Budget में होंगी <clears throat> जिसका फ़ायदा जो है रूलिंग पार्टी को होगा। और इंटरिम Budget के लिए विपक्ष यही चिल्लाता है कि ये सिर्फ वोट बैंक की राजनीति के लिए जो है ये आपके जो फैसिलिटीज़ जो हैं डिक्लेयर की जा रही हैं ये वो हैं, लेकिन नहीं, ये मानसिकता को देखिएगा, किस मानसिकता से अभी तक किसी ने उपेक्षित वर्ग के लिए आर्थिक आधार का आर्थिक आधार पे आरक्षण की बात नहीं की। ये Modi जी ही हैं जिन्होंने इस चीज़ को रियलाइज़ कराया, क्योंकि वो तबके से आते हैं जहाँ पे आरक्षण तो है लेकिन आरक्षण ले कौन जाता है। आप शेड्यूल कास्ट में या शेड्यूल ट्राइब में आते हैं या बैकवर्ड क्लास में आते हैं, लेकिन अगर आप एक ब्रैकेट को क्रॉस कर जाते हैं, अगर आप आईएएस बन जाते हैं या आप जजेस बन जाते हैं, तो फिर आपके बच्चों को किस चीज़ का आरक्षण चाहिए? वहाँ आर्थिक आधार पे होना चाहिए। लेकिन अभी अगर आप देखिएगा, अभी तक जब तक कि स्वर्णों के लिए आरक्षण आपका आर्थिक आधार पे नहीं डिक्लेयर किया गया, तब तक इसका बेनिफिट जो है वही लोग ले रहे थे जो अपर क्लास में आ चुके हैं, भले ही वो रिजर्व क्लास में है, लेकिन वो एक क्लास को क्रॉस करने के बाद भी उसका बेनिफिट ले रहे थे। कायदे से आरक्षित जो क्लास है उसमें आरक्षण जो है आर्थिक आधार पे अगर कर दिया जाए, आरक्षित क्लास,
तो ये कह सकते हैं कि आज Budget में आरक्षण को लेकर भी हो सकती है घोषणा।
आरक्षित क्लास को, हाँ बिल्कुल, आरक्षित क्लास को अगर आरक्षण आर्थिक आधार पे कर दिया जाए तो अगले दस साल में भारत से गरीबी का पूर्ण उन्मूलन हो जाएगा, जिसके लिए अभी तक के राजनीतिज्ञ गरीबी हटाओ के नारे को लेके देश में हम गरीबी हटाएंगे और उस पर Election लड़ते थे, लेकिन ये Modi साहब जो हैं ये करके दिखाएंगे, क्योंकि उनकी इंटेग्रिटी जो है, मेंटालिटी जो है बिल्कुल क्लियर है कि वो क्या करना चाहते हैं। और ये जो आरक्षण का जो मुद्दा है, ये अब जैसे गरीब किसान है, सरकार सीधा बेनिफिट जो इस टैक्स कलेक्शन से आएगा, जो एक बिलो पॉवर्टी लाइन जो किसान है उसके डायरेक्ट जो है खाते में जाएगा, मीडिएटर बीच में नहीं होगा।
अगर सर बात करें Piyush Goyal को लेकर, उनकी कुंडली के हिसाब से क्या लगता है आपको, अपने इस Budget से क्या वो जनता की उम्मीदों पर खरे उतर पाएंगे?
बिल्कुल डेफिनेटली खड़े उतरेंगे। जब सरकार की नीयत बिल्कुल साफ है तो साफ नीयत से जो काम किया जाता है उसमें सफलता मिलती ही है। सत्य सत्यमेव जयते, हमेशा सत्य की जीत होती है। अगर आप सच्ची मानसिकता से, सच्चाई से अगर किसी चीज़ को अगर करते हैं, उसका शुभारंभ करते हैं, तो उसका जो है एंड भी, एंड रिजल्ट भी अच्छा होता है।
सर मतलब अगर माहौल को देखा जाए तो इस वक्त राम मंदिर का जो मसला है वो ज़्यादा गरमाया हुआ है और ऐसे में आप Budget को लेकर इतनी इतनी भविष्यवाणियाँ कर रहे हैं।
देखिए, राम मंदिर का मुद्दा तो मुख्य मुद्दा है, ये अपोजिशन इस चीज़ को भी हवा देगी, लेकिन सत्तर साल जिन लोगों ने, एक मिनट रुकिए, सत्तर साल तक जिन लोगों ने राज किया उन्होंने राम मंदिर के बारे में क्यों नहीं सोचा? राम मंदिर के बारे में सोचने वाली अगर कोई सरकार है तो वो यही सरकार है जिन्होंने राम मंदिर के मुद्दे को यहाँ तक पहुंचाया, और यही सरकार राम मंदिर बनवाएगी। 2019 से 2024 के बीच में आपके मंदिर से रिलेटेड, सिर्फ मंदिर से रिलेटेड नहीं, और भी जो उनसे आपके जो स्ट्रक्चर्स हैं हमारे मेन मंदिर के साथ में बने हुए, जो एक जेहादी मानसिकता का वो देते हैं, इंडिकेशन देते हैं कि यहाँ पर जेहादी मानसिकता से मंदिरों के साथ में ये स्ट्रक्चर खड़े किए गए, जेहादी मानसिकता से, वो सब हटेंगे। और आने वाले पाँच साल में सिर्फ राम मंदिर नहीं, आपको ऐसे सारे स्ट्रक्चर जिनके साथ में एक जेहादी मानसिकता जुड़ी हुई है वो स्ट्रक्चर सारे हटेंगे। सिर्फ एक राम मंदिर का मुद्दा नहीं है ये, देश से वो सारे स्ट्रक्चर जहाँ पे जिहादी मानसिकता जुड़ी हुई है। और देश से हम ये उम्मीद करते हैं उन पार्टियों को, उन नेताओं को बिल्कुल प्रेफर ना करें, उनको बिल्कुल आप आ, वोट मत दें जिनकी मानसिकता, जिनका जिनकी विचारधारा जिहादी मानसिकता को प्रमोट करने की है।
अच्छा सर, एक सवाल ये भी है कि जो ये अंतरिम Budget है, क्या इससे आपको लगता है कि एक बार फिर Modi सरकार आएगी?
डेफिनेटली हंड्रेड परसेंट Modi सरकार ही आएगी।
सर अ, हमेशा देखा जाता है जैसे जो बीपीएल होते हैं, जो बिलो पॉवर्टी लाइन जो होते हैं, वो टैक्स में उतनी भागीदारी नहीं कर पाते। तो ऐसे में आपको क्या लगता है कि वो किस तरह से देश के विकास में, देश की तरक्की में किस तरह से अपना योगदान दे सकते हैं?
देखिए, आपने बहुत बढ़िया प्रश्न किया है। इस बारे में किसी ने नहीं सोचा कि एक वर्ग जो टैक्स नहीं दे पाता उससे देश क्या उम्मीद करता है। देखिए, अगर आप टैक्स नहीं दे रहे हैं गवर्नमेंट के लिए, लेकिन आप सरकार से ये उम्मीद करते हैं कि आपको सुविधाएं ऐसी मिले कि आप एक बिल्कुल निम्न वर्ग से कम से कम मिडिल क्लास में आ जाएं, तो उसके लिए आप अगर आर्थिक रूप से कोई टैक्स कर नहीं दे पा रहे हैं, लेकिन आप विकृत मानसिकता वाले विघटनकारी ताकतों के साथ मत खड़े हों। जब भी आपके कोई भी उपद्रव होते हैं, किसी भी तरीके के आपके जो हैं आपके जो एजिटेशंस होती हैं, उसमें आप सरकारी संपत्ति को नुकसान मत पहुंचाएं, क्योंकि ये आपका कंट्रीब्यूशन है। और उसी वर्ग को जो इतनी समझदार नहीं है, इतना एजुकेटेड नहीं है, उसी को इकट्ठा करके नेतागण जो है अस्थिरता लाने के लिए देश में तोड़फोड़ करवाते हैं। देखिए, अगर आप देश में तोड़फोड़ करते हैं तो उससे सरकारी संपत्ति का जो नुकसान होता है वो नुकसान सरकारी खजाने से ही भरा जाता है। जब वो नुकसान सरकारी खजाने से भरा जाएगा तो आपको जो सहूलियत मिलनी है, जो आपके पास Modi जी की इंटेग्रिटी बिल्कुल क्लियर है, निम्न तबके को सहूलियत देना। अगर आप संपत्ति को नुकसान करेंगे तो संपत्ति पहले बनेगी, आपको सहूलियत बाद में मिलेगी। इसलिए कभी भी कभी भी आप लोग ऐसी एजिटेशन में जाते हैं तो इस चीज़ का ख्याल रखें कि सरकारी संपत्ति आपकी अपनी संपत्ति है, उसको अगर आप नुकसान पहुंचाते हैं तो आप अपने आप को नुकसान पहुंचा रहे हैं।
बिल्कुल। तो संत बेत्रा जी, हमसे बातचीत करने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे हमारे साथ संत बेत्रा जी, जिन्होंने बताया कि आज जो Modi सरकार का अंतरिम Budget पेश हो रहा है उसमें टैक्स लिमिट को लेकर, किसान को लेकर और आरक्षण को लेकर बड़ी, बहुत बड़ी घोषणा हो सकती है। और फिलहाल ये तो देखना बाकी है कि सर की जो उन्होंने भविष्यवाणी की है वो कितनी सच साबित होती है। तब तक के लिए मुझे और संत बेत्रा जी को दीजिए इजाज़त और देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए सिर्फ और सिर्फ NMF News के साथ।